इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे फैनकोड E C S T ten Malta के दोस्तों आज के होने वाले मैच नंबर थ्री के बारे में। दोस्तों आज का जो मैच नंबर थ्री है वो दोस्तों MTD और दोस्तों GZZ के बीच खेला जाएगा। ध्यान रखिएगा दोस्तों यह मैच शाम के चार बज के चालीस मिनट से स्टार्ट होगा। इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको इस मैच से रिलेटेड स्मॉल लीग का फाइनल टीम प्रोवाइड कर रहा हूँ और साथ ही साथ दोस्तों ध्यान रखिएगा इस मैच में आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो स्मॉल लीग या दोस्तों ग्रैंड लीग, वीडियो को दोस्तों पूरा वॉच करके प्लेयर स्टैट समझिएगा और प्लेयर कॉम्बिनेशन पे फोकस रखिएगा। किस तरह से दोस्तों मैंने आपको स्मॉल लीग का फाइनल टीम प्रोवाइड किया और किस तरह से दोस्तों मैंने प्लेयर रोटेट करके आपको ग्रैंड लीग के लिए भी कॉम्बिनेशन बताया है, इस चीज़ पे आपका फोकस होना चाहिए। और यदि आप दोस्तों एक्स्ट्रा कुछ भी आप जानना चाहते हो, कहीं कोई प्रॉब्लम होता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हो, ठीक ना। बस एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, जो भी मैं अभी आपको फाइनल टीम प्रोवाइड कर रहा हूँ इस मैच से रिलेटेड, टॉस के बाद दोस्तों यदि उस टीम में से कोई प्लेयर बाई चांस ना खेले तो दोस्तों टेंशन नहीं लीजिएगा, मैं आपको फिर से फाइनल कॉम्बिनेशन अपडेट करके अपने टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर दूंगा। आप सभी दोस्त टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, इसका लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा दीजिएगा, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको इजीली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। क्योंकि दोस्तों हम लोग का जो नेक्स्ट वीडियो रहने वाला है वो दोस्तों इसी टूर्नामेंट का आज का दोस्तों मैच नंबर फोर और फाइव का रहने वाला है, जो दोस्तों आरएसटी और दोस्तों एमएसडब्ल्यू के बीच खेला जाएगा। बात करते हैं दोस्तों हम लोग MTD और दोस्तों GZZ के मैच में कॉम्बिनेशन कैसे बनाएंगे। तो दोस्तों इस मैच का कॉम्बिनेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन से। विकेट कीपिंग सेक्शन में आएगा तो दोस्तों आपको ए साथी का ऑप्शन मिलेगा। परफॉर्मेंस देखें तो अभी तक ये साथी ने नौ मैच खेला है इस टूर्नामेंट में, जिसमें आपको बैटिंग से 182 रन स्कोर किए और नौ मैच में दोस्तों आपको दो विकेट प्रोवाइड किए। यहाँ पे दोस्तों मैं एक चीज़ क्लियर कर दूं, ए साथी दोस्तों सभी मैच में बॉलिंग नहीं करते, ठीक ना। तो एज अ बैट्समैन दोस्तों मैं रिकमेंड करूंगा आप टीम में रखिएगा, because सभी मैच में ओपन बैटिंग भी करने आते हैं। नीचे आएगा दोस्तों तो आपको एस पटेल का ऑप्शन मिलेगा। एस पटेल एक हार्ड हिटर दोस्तों बैट्समैन है, अभी तक इनका परफॉर्मेंस भी काफी अच्छा रहा है। आठ मैच खेले टूर्नामेंट में, जिसमें आपको बैटिंग से 141 रन स्कोर भी किए और सभी मैच में दोस्तों आपको फर्स्ट राउंड बैटिंग करने भी आते हैं। नीचे आएगा दोस्तों तो आपको आई अहमद का ऑप्शन मिलेगा। सभी मैच में दोस्तों ओपन बैटिंग करने तो जरूर आते हैं, लेकिन परफॉर्मेंस बहुत ही खराब रहा है। तो यदि दोस्तों आप इन्हें ट्राई करना चाहते हो तो मैं रिकमेंड करूंगा दोस्तों आप ग्रैंड लीग में कर सकते हो। अभी तक टूर्नामेंट में आई अहमद ने ग्यारह मैच खेला है, जिसमें आपको बैटिंग से सिर्फ और सिर्फ सिक्सटी थ्री रन स्कोर किए है। फिर दोस्तों आप नीचे आएगा तो नीचे दोस्तों आपको सी यूनिस का ऑप्शन मिलेगा। सेम प्रॉब्लम दोस्तों इनका भी रहा है, तो आप क्या कर सकते हो दोस्तों ग्रैंड लीग में आई अहमद और दोस्तों सी यूनिस, ये दोनों प्लेयर को दोस्तों रोटेट कर सकते हो, क्योंकि सी यूनिस के साथ भी दोस्तों प्लस पॉइंट सेम ही है, ये भी सभी मैच में ओपन बैटिंग करने आते हैं, लेकिन बैटिंग से बहुत ज़्यादा दोस्तों आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस नहीं रहा है, इसलिए दोस्तों मैं स्मॉल लीग में ड्रॉप कर रहा हूँ। अभी तक नौ मैच खेले टूर्नामेंट में, जिसमें आपको बैटिंग से सेवेंटी थ्री रन स्कोर किया है। That's why दोस्तों मैं ऊपर से बोल रहा था ए साथी और एस पटेल एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे इस मैच में स्मॉल लीग में।
अब बात करें दोस्तों हम लोग बैटिंग सेक्शन से, तो बैटिंग सेक्शन में आएगा स्टेनलेस, बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। लास्ट मैच नहीं खेल रहे थे लेकिन हाई चांस है कि ये मैच खेलेंगे, और यदि खेलते तो आपको दोस्तों बिल्कुल भी एक सिंगल कॉम्बिनेशन से भी ड्रॉप नहीं करना है, बॉलिंग बैटिंग दोनों ही करके देते हैं। अभी तक परफॉर्मेंस देखें तो आठ मैच खेले टूर्नामेंट में, जिसमें आपको बैटिंग से 154 रन स्कोर किए और आठ मैच में दोस्तों अभी तक आपको चार विकेट प्रोवाइड भी कर चुके हैं। नीचे आएगा दोस्तों तो आपको एम कुमरन का ऑप्शन मिलेगा। हमेशा ही दोस्तों ये बंदा आपको डेथ में बॉलिंग करना आता है, ध्यान रखिएगा दोस्तों नाम इनका बैटिंग सेक्शन में दिख रहा है लेकिन यार बैटिंग से स्कोर नहीं करते हैं। अभी तक नौ मैच इन्होंने खेला है टूर्नामेंट में, जिसमें आपको बैटिंग से सिर्फ और सिर्फ अठारह रन स्कोर किए, लेकिन बॉलिंग से अच्छा परफॉर्मेंस रहता है, that's why इनका सिलेक्शन परसेंटेज भी हाई है और हम लोग भी ट्राई कर सकते हैं। नौ मैच में दोस्तों अभी तक आपको सात विकेट प्रोवाइड कर चुके हैं। नीचे आएगा दोस्तों तो आपको एम दास का ऑप्शन मिलेगा, आप ड्रॉप करके दोस्तों चल सकते हो। और ऐसे भी देखो तो परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा खराब रहा है, जिसकी वजह से दोस्तों टीम भी इन्हें ड्रॉप कर रही है। आपको ब्रदर रिक्सी लेना हो तो नीचे से जेट खान पे ले सकते हो। लास्ट दो तीन मैच से खेल भी रहे और परफॉर्मेंस एवरेज रहा है, बट आप ट्राई कर सकते हो, ओपन बैटिंग करने आते हैं। परफॉर्मेंस का बात करें तो अभी तक टूर्नामेंट में पांच मैच खेले जिसमें आपको सिक्सटी रन स्कोर किए। प्लेयर बड़ा है, परफॉर्मेंस थोड़ा सा डाउन रहा है, लेकिन किसी भी दिन आपको गेम चेंज करके दे सकते हैं। फिर दोस्तों आप नीचे आएगा तो दोस्तों आपको एन गिल का ऑप्शन मिलेगा। लास्ट चार से पांच मैच से खेल नहीं रहे दोस्तों, उससे पहले इनका कैसा परफॉर्मेंस रहा है तो दो मैच खेले जिसमें आपको 42 रन स्कोर किए हैं। बात करें दोस्तों हम लोग ऑलराउंडर सेक्शन से, तो ऑलराउंडर सेक्शन में आएगा एम अली, काफी इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। आपको एक सिंगल कॉम्बिनेशन से भी दोस्तों ड्रॉप नहीं करना है, बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं, बैटिंग बॉलिंग दोनों से, इसलिए और इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। परफॉर्मेंस ही देख लो आप लोग, ग्यारह मैच खेले अभी तक टूर्नामेंट में जिसमें आपको बैटिंग से चार सौ चार रन स्कोर कर चुके हैं और वहीं दोस्तों ग्यारह मैच में आपको बॉलिंग से भी सात विकेट प्रोवाइड किए। तो ऐसे प्लेयर को दोस्तों क्यों ड्रॉप करना, आप सभी टीम में ट्राई कर सकते हो और कैप्टन बीसी भी कर सकते हो। नीचे आएगा एफ रहमान, अच्छे बॉलर है, सभी मैच में आपको दो ओवर बॉलिंग भी कर देंगे और आपको दोस्तों बैटिंग बैकअप भी प्रोवाइड करते हैं। अभी तक दस मैच खेले इस टूर्नामेंट में जिसमें आपको बैटिंग से एक सौ दो रन स्कोर किए और वहीं दोस्तों दस मैच में अभी तक आपको छह विकेट प्रोवाइड भी कर चुके हैं। नीचे आएगा दोस्तों एस अफरीदी, एक बहुत ही अच्छा दोस्तों विकेट टेकर बॉलर है, लेकिन दोस्तों यार क्यों ना क्यों कैप्टन इसे बहुत ही कम बॉलिंग मिलता है। आपको बहुत ही दोस्तों कम मैच देखने को मिलेगा जिसमें एस अफरीदी आपको दो ओवर बॉलिंग करके देंगे, लेकिन एक ही ओवर बॉलिंग करते हैं विकेट ले जाते हैं। दस मैच अभी तक खेले टूर्नामेंट में जिसमें आपको दोस्तों नौ विकेट प्रोवाइड कर चुके हैं, तो काफी रिक्सी होगा दोस्तों इन्हें ड्रॉप करना। नीचे आएगा दोस्तों भीरवाई का ऑप्शन मिलेगा, अच्छे ऑलराउंडर प्लेयर है, बहुत ज़्यादा आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस नहीं रहा है, बट स्टिल आप ट्राई करना चाहते हो तो दोस्तों आप हंड्रेड परसेंट ट्राई कर सकते हो, बस फिक्स नहीं कीजिएगा, रोटेट कीजिएगा। परफॉर्मेंस कैसा रहा है तो अभी तक आठ मैच खेले टूर्नामेंट में जिसमें आपको बैटिंग से 59 रन स्कोर किए और वहीं दोस्तों आठ मैच में आपको बॉलिंग से तीन विकेट प्रोवाइड किए। और बी रॉय को दोस्तों आप किनके साथ रोटेट कर सकते हो तो नीचे ही आपको ऑप्शन मिलेंगे डब्ल्यू महमूद के साथ। डब्ल्यू महमूद का कैसा परफॉर्मेंस रहा है तो अभी तक इस टूर्नामेंट में पांच मैच खेले जिसमें दोस्तों इन्हें चार मैच में बॉलिंग भी मिला है और दोस्तों आपको चार मैच में चार विकेट प्रोवाइड भी किए। That means एक अच्छे विकेट टेकर बॉलर है। यदि दोस्तों जी जेड जेड की टीम फर्स्ट बॉलिंग करती है तो दोस्तों आप डब्ल्यू महमूद के साथ जा सकते हो और यदि दोस्तों एम टी डी टी की टीम फर्स्ट बॉलिंग करती है तो दोस्तों आप भी रुआई के साथ जा सकते हो। इस तरह का रोटेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। नीचे आएगा दोस्तों ए अनबर लास्ट तीन मैच से खेल नहीं रहे, बट एक अच्छे दोस्तों हार्ड हिटर बैट्समैन है, खेलते हैं तो आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। टूर्नामेंट का परफॉर्मेंस देखें तो छह मैच खेले जिसमें आपको अभी तक 103 रन स्कोर किया है। नीचे आएगा दोस्तों तो आपको एम नाजिर का ऑप्शन मिलेगा। परफॉर्मेंस देखें तो अभी तक टूर्नामेंट में नौ मैच खेले जिसमें आपको बैटिंग से थर्टी नाइन रन स्कोर किए और नौ मैच में दोस्तों अभी तक आपको बॉलिंग से दो विकेट प्रोवाइड किए। बात करें दोस्तों हम लोग बॉलिंग सेक्शन से तो बॉलिंग सेक्शन में आएगा बी खान, बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शन है, हम लोग को ड्रॉप तो करना ही नहीं यार, आउटस्टैंडिंग फॉर्म में चल रहा है। और साथ ही साथ प्लस पॉइंट क्या है दोस्तों, इस टूर्नामेंट के सबसे हाईएस्ट विकेट टेकर बॉलर है बिलाल खान। अभी तक ग्यारह मैच खेले टूर्नामेंट में जिसमें आपको बैटिंग से 81 रन स्कोर किए, वो तो छोड़ दो, लेकिन ग्यारह मैच में सत्रह विकेट ले चुके, ये इनके लिए दोस्तों ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नीचे आएगा डी मार्क्स, अच्छे बॉलर है लेकिन यार देखो बहुत ज़्यादा आउटस्टैंडिंग बॉलर नहीं है। आपको सभी मैच में दोस्तों क्या होता है इनके साथ कि मैंने देखा है आपको किसी मैच में तीन विकेट प्रोवाइड कर देंगे तो किसी मैच में दोस्तों आपको एक भी विकेट नहीं देते हैं। बट स्टिल स्मॉल लीग में ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि एक तो इनका सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी ज़्यादा हाई होता है और सभी मैच में दो ओवर बॉलिंग करते हैं। ग्रैंड लीग में दोस्तों आप इन्हें ड्रॉप करके अदर प्लेयर पे रिस्क लेना चाहते हो तो वो भी आप ले सकते हो। अभी तक टूर्नामेंट में देखें तो आठ मैच खेले जिसमें आपको आठ विकेट प्रोवाइड किए हैं और ये आठ विकेट में दोस्तों देखो तो दो तीन ही मैच में इन्होंने दो विकेट तीन विकेट ऐसे लिया है। नीचे आएगा दोस्तों तो आपको एस अशरीफ का ऑप्शन मिलेगा, यदि खेलते हैं तो दोस्तों हम लोग कभी भी ड्रॉप नहीं करेंगे, आपको पावर प्ले में स्विंग कराते हुए दिखेंगे और बहुत अच्छे दोस्तों फॉर्म में भी चल रहे हैं। अभी तक सात मैच खेले टूर्नामेंट में जिसमें आपको आठ विकेट प्रोवाइड भी किए और दोस्तों सभी मैच में आपको एक्स्ट्रा इकोनॉमिक का पॉइंट भी देते हैं। नीचे आएगा दोस्तों तो आपको एम जाबिद का ऑप्शन मिलेगा। एम जाबिद अच्छी स्पिन बॉलर है, यदि आप एम जाबिद को ट्राई करना चाहते हो तो आप ऑलराउंडर सेक्शन से एस अफरीदी के साथ इनको रोटेट कर सकते हो, क्योंकि बहुत ऐसा मैच है जिसमें जैसा मैंने बताया दोस्तों एस अफरीदी को दो ओवर बॉलिंग नहीं मिलता है। तो एम जाबिद भी दोस्तों सेम प्रॉब्लम रहता है, इनको भी दोस्तों किसी मैच में एक ओवर किसी मैच में दो ओवर मिलता है, तो आप इनके साथ रोटेट कर सकते हो। जावेद का परफॉर्मेंस देखें तो ग्यारह मैच खेले जिसमें आपको सात विकेट प्रोवाइड किए है। फिर नीचे आएगा दोस्तों पी घोष का ऑप्शन मिलेगा, लास्ट चार मैच से खेल नहीं रहे बट उससे पहले इनका कैसा परफॉर्मेंस रहा है तो चार मैच खेले जिसमें आपको तीन विकेट प्रोवाइड भी किए और आठ ओवर कंप्लीट बॉलिंग भी की है। नीचे आएगा एस अफरीदी का ऑप्शन मिलेगा, इस टूर्नामेंट में बहुत ज़्यादा बॉलिंग नहीं किए हैं और ऐसे भी दोस्तों लास्ट चार से पाँच मैच से खेल भी नहीं रहे। उससे पहले देखें तो छः मैच खेले जिसमें आपको एक ही विकेट प्रोवाइड किया और छः मैच में माइनस पॉइंट क्या है दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ चार ओवर बॉलिंग की है। उससे बेटर दोस्तों नीचे से आर जेकोब खेल जाए तो एक बेटर ऑप्शन है। जेकोब दोस्तों इस टूर्नामेंट में अभी तक चार मैच खेले जिसमें आपको आठ ओवर बॉलिंग किए, that means इन्होंने जितना भी मैच खेला है सभी मैच में देखिए दोस्तों तो दो ओवर इन्होंने बॉलिंग किया है। विकेट का बात करें तो थोड़ा सा कम विकेट मिला है, चार मैच में एक ही विकेट लिया है। नीचे आएगा दोस्तों तो आपको एफ नईम का ऑप्शन मिलेगा। एफ नईम दोस्तों यदि खेलते भी है तो हम लोग स्मॉल लीग में नहीं रखेंगे क्योंकि ऐसे भी देखो तो लास्ट छह मैच से खेल नहीं रहे।
तो खेलेंगे तो दोस्तों हम लोग ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं, रोटेट कर सकते हैं, फिक्स नहीं करेंगे। परफॉर्मेंस भी दोस्तों उसी तरह करा है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ तीन मैच खेले जिसमें आपको एक विकेट प्रोवाइड किए और माइनस पॉइंट क्या है दोस्तों, तीन मैच में सिर्फ और सिर्फ दो ही ओवर इन्होंने बॉलिंग किया है। That means सभी मैच में बॉलिंग इन्हें नहीं मिलता है। अब बात करें दोस्तों इस मैच से रिलेटेड कैप्टन बीसी ऑप्शन, तो दोस्तों देखो मेरे जो कैप्टन रहेंगे एमली रहने वाले, क्योंकि इनसे बेटर दोस्तों मेरे को ऑप्शन दिख नहीं रहा है। हाँ, वाइस कैप्टन दोस्तों आप बिलाल खान को भी कर सकते हो यदि आप करना चाहते हो, और यदि दोस्तों बैटिंग सेक्शन से स्टेनलेस खेल जाए तो आप इनको भी कर सकते हो, और वहीं ग्रैंड लीग में ए साथी पे भी रिस्क ले सकते हो। राइट नाउ दोस्तों मेरे जो वाइस कैप्टन है बिलाल खान ही रहेंगे। और अभी के लिए दोस्तों ये टीम मेरा फाइनल टीम है, आप सभी दोस्त इस टीम का स्क्रीनशॉट ले लें और दोस्तों कॉन्टेस्ट ज्वाइन करके रखिए। टॉस के बाद दोस्तों यदि इस कॉम्बिनेशन में कोई प्लेयर नहीं खेलता है तो दोस्तों मैं अपना फाइनल कॉम्बिनेशन फिर से अपडेट करके आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा। आप सभी दोस्त टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, इसका लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कॉमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कॉमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा दीजिएगा, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको इजीली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक ना। क्योंकि दोस्तों हम लोग का जो नेक्स्ट वीडियो रहने वाला है वो दोस्तों इसी टूर्नामेंट का आज का दोस्तों मैच नंबर फोर और दोस्तों मैच नंबर फाइव का रहने वाला है, तो बिल्कुल भी दोस्तों मिस नहीं कीजिएगा। फिर मिलते हैं दोस्तों आप सभी से नेक्स्ट टी टेन के वीडियो में। जय हिंद दोस्तों, take care and bye bye.